हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग polar representation of complex numbers के बेसिस पे कुछ प्रॉब्लम को देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि किसी कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉडुलस और साथ ही साथ आर्गूमेंट्स कैसे फाइंड आउट करते हैं, और इसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि किसी कॉम्प्लेक्स नंबर को हम लोग पोलर फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसके पहले जो है आपका पोलर रिप्रेजेंटेशन से रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जिसका जानकारी आपको होना चाहिए। जैसे कि किसी कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉडुलस, तो मॉडुलस निकालने के लिए हम लोग r equal to square root of x square plus y square को फॉर्मूला यूज करते हैं। और साथ ही साथ थीटा निकालने के लिए, थीटा का मतलब जिसको हम लोग बोलते हैं Argument of Z या फिर बोलते हैं Amplitude of Z, तो इसको निकालने के लिए प्रीवियस में वीडियो बना चुके हैं। तो अगर आप उसको देख लिए हुए हैं या फिर पहले से जानते हैं तो ठीक है, अदरवाइज पहले आप उसको देख लीजिएगा, then यहाँ पे आइएगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। उसका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। हम सबसे पहले मॉडुलस और आर्गूमेंट के ऊपर हम बात करते हैं। तो थोड़ा सा शॉर्ट में एक बार हम एनालिसिस कर देते हैं, ध्यान से देखिएगा ताकि यहाँ पे दिक्कत ना हो क्वेश्चन एक्सप्लेन करने में। यहाँ हमारा x है और ये हमारा x dash है और ये हमारा y है और ये हमारा क्या y dash है और ये हमारा ओरिजिन है। अगर कॉम्प्लेक्स नंबर जो है आपका प्योरली रियल है तो उस कंडीशन में कॉम्प्लेक्स नंबर x axis के ऊपर लाई करता है, और अगर x का वैल्यू पॉजिटिव है तो इधर लाई करेगा और थीटा का वैल्यू क्या कर देता है, जीरो कर देता है। और वहीं अगर x का वैल्यू निगेटिव है तो इधर लाई करता है और थीटा का वैल्यू किसके इक्वल कर देता है, तो पाई के इक्वल कर देता है। आपको पता होना चाहिए कि प्रिंसिपल Argument ऑफ Z यानी कि थीटा जो होता है माइनस पाई से ग्रेटर होता है और प्लस पाई से लेस या फिर क्या होता है, स्मॉलर होता है। अगर मान लेते हैं कि कॉम्प्लेक्स नंबर आपका वाई एक्सिस पर लाई कर रहा है यानी कि प्योरली इमेजिनरी है, तो वाई का वैल्यू पॉजिटिव है तो थीटा को क्या कर देता है, तो पाई बाई टू कर देता है। और y का वैल्यू अगर निगेटिव है तो थीटा को क्या कर देता है, तो माइनस पाई बाई टू कर देता है। उस वीडियो को देखिएगा, इस सबका एक्सप्लेनेशन समझ में आ जाएगा। अगर आपका कॉम्प्लेक्स नंबर मान लेते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो उस कंडीशन में थीटा जो है किसके इक्वल होता है, तो अल्फा के इक्वल होता है। अल्फा आपका एक एक्यूट एंगल है। अगर आपका कॉम्प्लेक्स नंबर सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो उस कंडीशन में थीटा जो होता है ये किसके इक्वल होता है, तो पाई माइनस अल्फा के, अल्फा आपका एक्यूट एंगल है। अगर आपका कॉम्प्लेक्स नंबर थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो उस कंडीशन में थीटा जो होता है अल्फा माइनस पाई के इक्वल हो जाता है। और अगर आपका कॉम्प्लेक्स नंबर फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करता है तो उस कंडीशन में थीटा किसके इक्वल हो जाता है, माइनस अल्फा के। तो इस सब का एक्सप्लेनेशन जो है आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसको देखिएगा तो समझ में आ जाएगा कि सब आखिर एक्चुअली में आया कैसे। तो फिलहाल हम आते हैं क्वेश्चन में। तो देखिए सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, इसमें हमसे पूछा जा रहा है कि मॉडुलस और आर्गूमेंट बताना है। एकदम कंसंट्रेट होकर आप देखिएगा। सबसे पहले यहाँ से हम गिवन डालेंगे कि z हमारा दिया हुआ minus one minus iota root three. अब लिखेंगे यहाँ से हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर का जो रियल पार्ट है जिसको हम लोग एक्स से भी डिनोट करते हैं, ये हमारा क्या है, तो माइनस वन है जो कि एक निगेटिव है।
फिर लिखेंगे कॉम्प्लेक्स नंबर का हमारा जो इमेजिनरी पार्ट है, यानी जिसको वाई से डिनोट करते हैं, ये हमारा क्या है, तो माइनस रूट थ्री है, यानी कि ये भी हमारा निगेटिव है। तो देख रहे हैं कि रियल पार्ट में निगेटिव है, इमेजिनरी पार्ट में निगेटिव है, तो माइनस माइनस है, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर कहाँ जाएगा, तो थर्ड क्वाड्रेंट में जाएगा। क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट का जो साइन होता है क्या होता है, प्लस प्लस होता है। पहले हम लोग रियल पार्ट लिखते हैं, फिर इमेजिनरी पार्ट। सेकेंड में आते हैं तो माइनस प्लस होता है, थर्ड में आते हैं तो माइनस माइनस होता है, और फोर्थ में आते हैं तो प्लस माइनस होता है। तो फिलहाल देख रहे हैं ना कि रियल पार्ट भी निगेटिव है, इमेजिनरी पार्ट भी निगेटिव है, इसका मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर कहाँ लाई करेगा, तो हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। लिखेंगे therefore Z lies in the third quadrant, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर कहाँ लाई करेगा, तो थर्ड क्वाड्रेंट में। अब जो हमको सबसे पहले क्या निकालना है, तो इसका मॉडुलस निकालना है। तो मॉडुलस का मतलब यही होता है, आर का मॉड कर दिए ताकि वैल्यू निगेटिव नहीं है। तो फॉर्मूला इसके लिए square root of x square plus y square. तो आगे बढ़ते हैं, मॉडुलस ऑफ आर यानी मॉडुलस ऑफ जेड भी बोल सकते हैं। तो एक्स का वैल्यू जो है माइनस वन है, इसका स्क्वायर हो जाएगा, और वाई का वैल्यू क्या है, तो माइनस रूट थ्री है, तो इसका स्क्वायर हो जाएगा। तो आगे बढ़ेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर वन और माइनस रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो हो जाएगा आपका स्क्वायर रूट ऑफ फोर, यानी बाहर का निकलेगा टू। आपको पता है कि रूट से जो है सिर्फ वैल्यू प्लस में निकालते हैं, क्योंकि मॉडुलस जो है ऑलवेज क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो मॉडुलस ऑफ जेड यहाँ पे कितना आ गया, तो टू आ गया, ये हमारा पहला आंसर हो गया। अब जो यहाँ पे सेकेंड पार्ट के लिए यानी लिखेंगे फॉर सेकेंड पार्ट, तो सेकेंड पार्ट में जो हमको आर्गूमेंट बताना है, आर्गूमेंट यानी ऐसे लिखते हैं ए आर जी ऑफ जेड, या फिर इसको एम्पलीट्यूड भी बोला जाता है, एम्पलीट्यूड ऑफ जेड, जिसको हम लोग थीटा बोलते हैं, ठीक है। तो थीटा निकालने के पहले हम लोग एक्यूट एंगल अल्फा को निकालते हैं। तो लिखेंगे यहाँ से suppose alpha be any acute angle, alpha जो है हमारा कोई एक्यूट एंगल है, तो इसके लिए एक फार्मूला है, वो वीडियो देखिएगा तो समझ में आ जाएगा। फार्मूला उसमें है कि आपका टेन अल्फा जो है किसके इक्वल है, तो मॉड वाई बाई एक्स के। वाई का मतलब इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड और एक्स का मतलब रियल पार्ट ऑफ जेड। तो हो जाता है tan alpha equal to mod y का जो वैल्यू आपको दिख रहा है square root of minus three है और minus square root of three है, और एक्स का वैल्यू जो है क्या माइनस वन है, तो माइनस से माइनस कट जाएगा, तो रूट थ्री बाई वन यानी कि रूट थ्री मॉड से निकलेगा रूट थ्री रहेगा। तो मॉड का मतलब ये है कि अंदर निगेटिव हो जाएगा तो हम उसको पॉजिटिव करके ही लिखेंगे। अब एक्यूट एंगल में हम सोचेंगे कि रूट थ्री किसका वैल्यू होता है, तो आपको पता होना चाहिए रूट थ्री जो है टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू होता है। तो रेडियन में इसको हम लिख सकते हैं सिक्सटी डिग्री को पाई बाई थ्री, क्योंकि पाई का मतलब वन एटी डिग्री होता है, तो one eighty degree by three का मतलब सिक्सटी डिग्री ना हुआ, ठीक है। यानी कहने का मतलब है कि यहाँ से अल्फा का वैल्यू कितना मिला, तो पाई बाई थ्री मिला। देख रहे हैं ना, चूँकि टेन अल्फा जो है टेन पाई बाई थ्री के इक्वल है, तो इक्वेट करेंगे, इन्हें कि टेन से टेन कटा दिए, सिर्फ इक्वेट करते हैं, तो अल्फा जो है किसके इक्वल आ जाता है, तो पाई बाई थ्री के इक्वल आ जाता है। अब इसके बाद हम डिसाइड करते हैं कि अब हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर जो है किस क्वाड्रेंट में जा रहा है और उसके अनुसार हम वैल्यू को लिखते हैं।
तो देख रहे हैं कि हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर जो है थर्ड क्वाड्रेंट में जा रहा। लिखेंगे यहाँ से इसके बाद कि since z lies in the third quadrant, तो जेड हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में जा रहा है, तो इसका मतलब है कि थर्ड क्वाड्रेंट में जा रहा है तो थीटा के लिए क्या बताएं कि अल्फा माइनस पाई हो जाएगा, अल्फा माइनस पाई। तो लिखेंगे यहाँ से अल्फा का वैल्यू क्या है तो पाई बाई थ्री है और माइनस क्या हो जाता है तो पाई बाई वन कर सकते हैं, एलसीएम थ्री हो जाएगा तो पाई माइनस वन थ्री जा थ्री यानी कि थ्री पाई घटा लीजिएगा तो minus two pi by three आ जाएगा। तो इसी थीटा को हम लोग क्या बोलते हैं तो Argument of Z या Amplitude of Z बोलते हैं, Amplitude of Z भी बोल सकते हैं। यही हमारा थीटा है जिसका वैल्यू क्या मिला तो minus two pi by three मिला। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा था कि आपको बताना क्या है Modulus और आर्गूमेंट, तो Modulus निकाल लिए और ये हमारा क्या होगा उसका आर्गूमेंट हो गया। तो आर्गूमेंट निकालने के लिए आपको ध्यान रखना है कि अल्फा एक्यूट एंगल मान करके पहले उसका वैल्यू निकालना है, फिर आपको देखना है कि कॉम्प्लेक्स नंबर किस क्वाड्रेंट में जा रहा है। अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में जा रहा तो आपका जो अल्फा आ रहा है वहीं आपका आर्गूमेंट यानी Amplitude हो जाएगा। सेकेंड में जा रहा तो पाई से अल्फा को घटाइए तब होगा, थर्ड में जा रहा तो अल्फा से पाई को घटाइए, और फोर्थ में जा रहा तो आपका जो एंगल आया उसका क्या कर दीजिए निगेटिव कर दीजिएगा, आपका आर्गूमेंट यानी कि Amplitude फाइंड आउट हो जाएगा। आइए क्वेश्चन इस पर और है उसको भी देखते हैं और इसके बाद तब हम लोग देखेंगे पोलर फॉर्म के बारे में। तो कंसंट्रेट होकर के आप वीडियो को देखिए और इस पर कुछ प्रैक्टिस भी कर लीजिएगा ताकि आपका कंसेप्ट और अच्छा से क्लियर हो जाए। तो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा z equal to minus root three plus iota. तो इसमें भी आपसे पूछा जा रहा है कि आपको क्या बताना है तो Modulus और आर्गूमेंट बताना। तो लैंग्वेज के साथ एक क्वेश्चन तो बता दिए, तो दूसरा जो है डायरेक्ट बता रहे हैं। तो z equal to आपका क्या दिया हुआ माइनस रूट थ्री है प्लस आयोटा है। अब डायरेक्ट बता रहे हैं चूँकि लैंग्वेज आपको एक बता दिए, आप उसके अनुसार लैंग्वेज चाहें तो फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ अगर हमको Modulus ऑफ जेड बताना है तो स्क्वायर रूट ऑफ फॉर्मूला क्या है x square plus y square. तो एक्स का मतलब रियल पार्ट जो कि माइनस रूट थ्री है इसका स्क्वायर, और इमेजिनरी पार्ट वन है तो इसका स्क्वायर, यानी हो जाएगा कितना माइनस रूट थ्री का स्क्वायर कीजिएगा तो थ्री, वन का स्क्वायर वन तो रूट फोर, यानी बाहर क्या मिल जाएगा तो टू मिल जाएगा। फिर वैसे ही अल्फा को एक्यूट एंगल मानेंगे और तब हम सबसे पहले टेन अल्फा पे काम करेंगे। तो टेन अल्फा के लिए फॉर्मूला बताया मॉड वाई बाई एक्स। आगे बढ़िएगा तो टेन अल्फा जो है आपका हो जाता है मॉड वाई के वैल्यू क्या दिख रहा है तो वन, और एक्स का वैल्यू क्या दिख रहा है तो माइनस रूट थ्री। तो मॉड तो हम इसलिए लगाया ना कि निगेटिव को पॉजिटिव कर दिया जाए, तो वन बाई क्या हो जाएगा रूट थ्री हो जाएगा। कितने का वैल्यू होता है तो टेन पाई बाई सिक्स यानी थर्टी डिग्री का, रेडियन में ही रखना है ध्यान रखिएगा। तो इक्वेट करिएगा तो अल्फा किसके इक्वल आ जाएगा तो पाई बाई सिक्स के इक्वल आ जाएगा। अब हमको देखना है कि कॉम्प्लेक्स नंबर हमारा किस क्वाड्रेंट में जा रहा है। तो देख रहे हैं ना यहाँ पे कि हमारा रियल पार्ट जो है निगेटिव में है और इमेजिनरी पार्ट पॉजिटिव में है, यानी पहले माइनस है फिर प्लस है, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट में जा रहा है। तो सेकेंड क्वाड्रेंट में जा रहा है तो उस कंडीशन में हमको Argument of Z या फिर Amplitude ऑफ जेड लिखने के लिए क्या करना होगा तो पाई में से अल्फा को माइनस करना होगा। तो पाई माइनस अल्फा का वैल्यू क्या है तो पाई बाई सिक्स है, तो माइनस करेंगे यहाँ से तो हमारा क्या आ जाएगा, तो फाइव पाई बाई सिक्स आ जाएगा। यही हमारा आर्गूमेंट यानी कि Amplitude of Z हो जाएगा। तो लैंग्वेज जिसके पहले बताया उसके अनुसार आप इसमें फॉलो कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, तो देखिएगा ध्यान से कि अगर क्वेश्चन में आपसे Modulus पूछता है तब तो कोई झंझट नहीं है, सीधे रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर रूट के अंदर डाल देना है और वैल्यू निकाल लेना, पॉजिटिव में आपका Modulus हो जाएगा। अगर आपसे पूछता है आर्गूमेंट यानी कि एम्पलीट्यूड, तो आपको अल्फा एक्यूट एंगल मान करके इस फॉर्मेट पे आना, अल्फा निकाल लेना। और अल्फा निकालने के बाद कभी-कभी ऐसा होता है कि एक यहाँ ऐसा वैल्यू आ जाता है जिसका एग्जैक्ट कोई एंगल नहीं हो पाता या फिर डायरेक्ट हमारे नोन में नहीं आ पाता, तो उस कंडीशन में हम लोग इन्वर्स में भी डाल सकते हैं। ऐसे ही सपोज कर लिए कि मान लेते हैं कि टेन अल्फा का वैल्यू जो है थोड़ा देर के लिए सही कि थ्री बाई फोर आ गया, टेन अल्फा का वैल्यू क्या आ गया, थ्री बाई फोर आ गया। तो डायरेक्ट अगर हमको समझ में नहीं आ रहा कि अल्फा कैसे लिखेंगे, जीरो और नाइन्टी के बीच में डायरेक्ट मिल जा रहा तो ठीक है, अगर दिक्कत हो रहा तो आप सीधे लिख दीजिए alpha equal to tan inverse three by four, यही आपका एंगल हो जाएगा। Alpha equal to tan inverse three by four, यही आपका क्या करेगा, एंगल का काम करेगा। तो जनरली ऐसा नहीं देता, लेकिन देता है तो आप ऐसा लिख सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग को बोल रहा कि आपको कॉम्प्लेक्स नंबर का क्या बताना है, तो पोलर फॉर्म बताना है, यानी जो कॉम्प्लेक्स नंबर दिया हुआ है उसको पोलर फॉर्म में लिखना है। तो पोलर फॉर्म में भी लिखने के लिए जो है हम लोगों को Modulus और साथ ही साथ आर्गूमेंट का नीड पड़ता है। तो वहाँ भी लगभग ऐसा ही काम करेंगे, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। तो आपको पता होना चाहिए कि कोई कॉम्प्लेक्स नंबर अगर z है x प्लस आयोटा वाई, तो जब इसको हम लोग पोलर फॉर्म में लिखते हैं तो उसका फॉर्मूला होता है z equal r into cos theta plus iota sine theta. यहाँ आर का मतलब है Modulus ऑफ Z और थीटा का मतलब है आपका आर्गूमेंट यानी कि Amplitude ऑफ Z, दोनों थीटा सेम होगा। तो यहाँ भी हमको वही काम करना होगा कि आर और थीटा को निकालना पड़ेगा, उसके बाद हम लोग लिखेंगे। तो ध्यान से देखिए क्वेश्चन लैंग्वेज के साथ। तो पहला नंबर जो है इसमें लिखेंगे गिवन जेड हमारा दिया हुआ है square root of three plus iota, लिखेंगे रियल पार्ट ऑफ जेड यानी एक्स बोल सकते हैं, ये हमारा रूट थ्री है जो कि पॉजिटिव है। ये क्लियर कर लेते हैं तब ना पता चलेगा कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में है कि सेकंड में है कि थर्ड में है कि फोर्थ में है या फिर किसी एक्सिस पे है। फिर यहाँ से लिखेंगे इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड, तो वाई हो गया, ये हमारा आयोटा का कोफिशिएंट यानी वन दिख रहा है, ये भी हमारा क्या पॉजिटिव है, दोनों पॉजिटिव है। इसका मतलब है कि जेड जो है कहाँ लाई करेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, Z lies in the first quadrant. अब जो हमको पहले क्या बताना Modulus, तो लिखेंगे नाउ Modulus ऑफ जेड यानी कि आर समझ सकते हैं, मॉड लगा देते हैं ताकि निगेटिव नहीं आए। तो square root of x square plus y square, तो एक्स का वैल्यू आपको क्या दिख रहा है, तो रूट थ्री इसका स्क्वायर कर देंगे और वाई के वैल्यू वन इसका स्क्वायर कर देंगे, तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, वन का स्क्वायर वन यानी रूट फोर, बाहर का निकलेगा टू निकलेगा। अब हम आते हैं सेकेंड पार्ट के लिए यानी कि आर्गूमेंट के लिए। तो इसके लिए आपको बताया सपोज कर लीजिए कि अल्फा कोई एक्यूट एंगल है, लिखेंगे suppose alpha be any एक्यूट एंगल। अब यहाँ से फॉर्मूला यूज करते हैं टेन अल्फा का मॉड वाई बाई एक्स, इसी से हम अल्फा निकालते हैं। तो टेन अल्फा इक्वल टू हमारा हो जाता है मॉड वाई के वैल्यू जो दिख रहा है वन है और एक्स का वैल्यू क्या है रूट थ्री है, तो मॉड से बाहर निकलेगा नहीं वन बाई रूट थ्री हो जाएगा। तो टेन थर्टी का वैल्यू होता है यानी रेडियन में हम इसको पाई बाई सिक्स लिखते हैं। तो इक्वेट करेंगे तो अल्फा हमारा कितना आ जाएगा पाई बाई सिक्स आ जाएगा। अब यहाँ पे हमको एक चीज़ और देखना होगा कि हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर किस क्वाड्रेंट में जा रहा। तो हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर फिलहाल फर्स्ट क्वाड्रेंट में जा रहा, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाता है तो थीटा यानी कि आर्गूमेंट किसके इक्वल हो जाता है, तो सीधे अल्फा के इक्वल हो जाता है। तो लिखेंगे यहाँ से कि since z lies in the first quadrant therefore हमारा थीटा जो है यानी आर्गूमेंट या Amplitude बोल सकते हैं, ये अल्फा के इक्वल आ जाता है और अल्फा का वैल्यू क्या है तो पाई बाई सिक्स है। अब आपको पता है कि पोलर फॉर्म में हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर को क्या लिखते हैं, तो r into cos theta plus iota sine theta. तो आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ से जेड इक्वल टू हो जाता है, आर का वैल्यू कितना दिख रहा तो टू दिख रहा, कॉस थीटा कितना दिख रहा तो pi by six plus iota sine pi by six. इसी को अंत में लिख देंगे which is which is in the polar form. यही हमारा क्या हो जाएगा तो कॉम्प्लेक्स नंबर का पोलर फॉर्म हो जाएगा। तो ध्यान रखना है कि अगर कॉम्प्लेक्स नंबर आपको दे रहा है ना तो सबसे पहले देख लेना कि कॉम्प्लेक्स नंबर स्टैंडर्ड फॉर्म में है या नहीं। स्टैंडर्ड फॉर्म में है तो ही आगे बढ़ना है इस प्रोसेस के तहत, अगर नहीं है तो सबसे पहले आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना है यानी कि ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में, और तब इस प्रोसेस के तहत आपको आगे बढ़ना है और उसको पोलर फॉर्म में लिखना है। तो ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट पे क्वेश्चन था, बता दिए। अगला क्वेश्चन जो है सेकंड नंबर वो आपका सेकंड क्वाड्रेंट पर डाले हैं, फिर थर्ड नंबर देखिएगा तो third quadrant, fourth number fourth quadrant, और इसके बाद भी दो क्वेश्चन डालें जो किसी क्वाड्रेंट में नहीं जाएगा, तो सब पे प्रैक्टिस हो जाएगा, तो इससे रिलेटेड आपको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो कंटिन्यू रहिए, अगला क्वेश्चन भी हम कंटिन्यू करते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर टू जो है, क्वेश्चन नंबर टू इसमें लिखेंगे यहाँ से गिवन जेड हमारा दिया हुआ minus one plus iota, minus one plus iota, तो यहाँ से लिखेंगे रियल पार्ट ऑफ जेड, तो माइनस वन दिख रहा है जो कि निगेटिव है, and imaginary part of z यानी आयोटा का कोफिशिएंट, तो ये भी हमारा वन दिख रहा है जो कि हमारा क्या है तो ग्रेटर देन जीरो यानी कि पॉजिटिव है। तो देख रहे हैं पहले माइनस आ रहा फिर प्लस आ रहा, माइनस प्लस यानी थीटा सॉरी जेड कहाँ जाएगा तो सेकेंड क्वाड्रेंट में, इम्प्लाइज दे करके कि z lies in the second quadrant. अब हमको क्या निकालना है तो आर निकालना है, तो square root of x square plus y square, या मॉड नहीं भी लगाते तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आर ऑलवेज पॉजिटिव में ही रहता है, चूँकि एक डिस्टेंस को इंडिकेट करता है। तो एक्स का वैल्यू क्या है, तो माइनस वन है इसका स्क्वायर, और वाई का वैल्यू आपका प्लस वन है इसका स्क्वायर। तो ये माइनस वन का स्क्वायर वन, ये भी वन, तो वन वन ऐड होकर रूट टू हो जाएगा प्लस में। अब लिखेंगे आगे हमको थीटा भी निकालना है, तो इसके लिए हम सपोज करेंगे कि अल्फा को एक एक्यूट एंगल, ये सारे क्वेश्चन में इस काम को करना है कि suppose alpha be any acute angle. तो अब आपके पास ये फॉर्मूला है टेन अल्फा का कि मॉड वाई बाई एक्स, इस पर कंटिन्यू करते हैं आगे, तो हो जाता है tan alpha equal mod y के वैल्यू यानी इमेजिनरी पार्ट वन और एक्स का वैल्यू यानी रियल पार्ट तो माइनस वन, तो ये क्या आ जाएगा माइनस वन, तो मॉड में वन ही लिखेंगे, तो वन जो है टेन पाई बाई फोर यानी फोर्टी फाइव के वैल्यू होता है, तो अल्फा हमारा कितना हो जाएगा इक्वेट करने के बाद, तो पाई बाई फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि जेड लाई कहाँ कर रहा, Z lies in the second quadrant. तो जब सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई करता है तो उस कंडीशन में थीटा निकालने के लिए यानी आर्गूमेंट या एम्पलीट्यूड बोल सकते हैं, पाई माइनस अल्फा करते हैं। तो थीटा किसके इक्वल, तो पाई माइनस अल्फा, तो पाई माइनस अल्फा का वैल्यू है पाई बाई फोर, तो यहाँ से हो जाता है फोर पाई माइनस पाई यानी कि थ्री पाई बाई फोर। अब जो आपका जो पोलर फॉर्म होता है इसका फॉर्मूला जेड के लिए r into cos theta plus iota sine theta, इस पर पुट कर देंगे तो आर का वैल्यू क्या मिला, रूट टू मिला। एकदम सिंपल है, ध्यान से देखिएगा तो कहीं दिक्कत नहीं होगा। कॉस थीटा की जगह क्या है, तो थ्री पाई बाई फोर है, फिर आयोटा साइन थीटा की जगह थ्री पाई बाई फोर, यही हमारा आंसर हो जाएगा। अंत में लिख देंगे कि which is which is in the polar form, ठीक है। तो ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट के लिए हो गया। आइए एक क्वेश्चन जो है थर्ड क्वाड्रेंट पे भी बताते हैं ताकि आपको सब पे प्रैक्टिस हो जाए और आपको कहीं से कोई दिक्कत ना हो। प्रोसेस यही करेंगे, ठीक है, इसी प्रोसेस के तहत हम थर्ड क्वाड्रेंट या फिर फोर्थ क्वाड्रेंट का भी निकालेंगे। तो अगला जो है प्रयास करते हैं थोड़ा शॉर्ट लिखने का, क्योंकि लैंग्वेज के साथ तो आपको दो बता दिए तो आप लैंग्वेज तो आप कैच कर ही सकते हैं। तो अगला थोड़ा सा हम शॉर्ट में ही लिख के बता रहे हैं क्योंकि टाइम लिमिट भी देखना है कि वीडियो ज़्यादा लेंदी भी ना हो। तो थर्ड में जो है जेड इक्वल टू है माइनस वन माइनस आयोटा, देख रहे हैं ना दोनों पार्ट आपका निगेटिव दिख रहा है, यानी किस क्वाड्रेंट में जाएगा आपका ये, तो थर्ड क्वाड्रेंट में जाएगा। अब सबसे पहले आपको आर निकालना है तो square root of x square plus y square से, तो रियल पार्ट माइनस वन दिख रहा है और इमेजिनरी पार्ट का मतलब आयोटा का कोफिशिएंट, तो ये भी माइनस वन दिख रहा है, क्योंकि आप इसको चाहें तो ऐसा लिख सकते हैं minus one plus minus one into iota. तो आयोटा का जो कोफिशिएंट होता है उसी को इमेजिनरी पार्ट बोलते हैं। तो ये हमारा कितना आ जाएगा, तो रूट टू आ जाएगा। अब हमारा जो है अल्फा को एक्यूट एंगल मानते हैं, तो यहाँ आपको क्या बताएं कि टेन अल्फा इक्वल, लैंग्वेज वैसे ही लिखिएगा मॉड वाई बाई एक्स, तो हो जाएगा tan alpha equal mod y के वैल्यू क्या है, तो माइनस वन और एक्स माइनस वन, यानी कि कट जाएगा तो वन आ जाएगा, तो वन यानी टेन पाई बाई फोर होता है तो अल्फा कितना आ गया, तो पाई बाई फोर आ गया। अब लिखेंगे कि हमारा जेड जो है किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा। तो थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा तो हमारा आर्गूमेंट यानी एम्पलीट्यूड बताने के लिए अल्फा माइनस पाई के यूज़ करते हैं। तो लिखेंगे यहाँ से अल्फा का value pi by four minus pi by one कर सकते हैं, तो फोर हो जाएगा पाई माइनस फोर पाई यानी minus three pi by four. अब जो है जेड का फॉर्मूला आपको R into cos theta, simple है एकदम से, प्लस आयोटा साइन थीटा इस पर पुट कर देना है। तो जेड इक्वल टू हो जाता है आर, तो आर का वैल्यू जो आपको दिख रहा है कितना है, स्क्वायर रूट ऑफ टू है, और कॉस थीटा का वैल्यू जो है minus three pi by four दिख रहा है, तो ऐसे ब्रैकेट में लगा दीजिए, प्लस आयोटा साइन थीटा का value minus three pi by four, यही आपका जो है पोलर फॉर्म में हो गया। ठीक है, एक क्वेश्चन और है अगला आपका किस पे, तो फोर्थ क्वाड्रेंट पे, और इसके बाद जो है एक्सिस वाला क्वेश्चन एक दो, तो उसको भी एक्सप्लेन करते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका चौथा नंबर जो है, इसमें जेड दिया हुआ वन माइनस आयोटा, तो रियल पार्ट प्लस दिख रहा है, इमेजिनरी माइनस, यानी किस क्वाड्रेंट में जाएगा, तो आपका फोर्थ क्वाड्रेंट में जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आर निकालने के लिए square root of x square plus y square, तो एक्स यानी one square, y iota coefficient यानी माइनस वन का स्क्वायर, तो ये भी आपका रूट टू आ जाता है। फिर अल्फा को एक्यूट एंगल मानिए और फॉर्मूला यूज कीजिए टेन अल्फा के लिए मॉड वाई बाई एक्स। तो आगे बढ़ते हैं, तो tan alpha equal mod y का वैल्यू जो दिख रहा है माइनस वन और एक्स वन है, यानी फाइनली वन आ जाएगा, यानी इसको टेन पाई बाई फोर बोल सकते हैं। तो हमारा अल्फा जो है किसके इक्वल आ गया, पाई बाई फोर के इक्वल आ गया। अब आपको देखना है कि आपका थीटा जो है किस क्वाड्रेंट में जा रहा है, तो थीटा फिलहाल हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में जा रहा, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में लिख क्या बोलें कि अल्फा जो है उसको निगेटिव कर देना है, यानी माइनस अल्फा, तो ये प्लस में है ना पाई बाई फोर, तो अब माइनस में पाई बाई फोर हो जाएगा, ये हमारा थीटा हो जाएगा। अब हमारा जो फॉर्मूला जेड के लिए कि r into cos theta plus iota sine theta, तो इस पर आगे बढ़ेंगे ना, तो जेड इक्वल टू हो जाएगा आर के जगह रूट टू, फिर यहाँ लिखेंगे कॉस थीटा यानी कि minus pi by four plus iota sine theta यानी कि माइनस पाई बाई फोर, यही हमारा पोलर फॉर्म हो जाएगा। तो first quadrant, second quadrant, third quadrant या फोर्थ क्वाड्रेंट के बेसिस पे क्वेश्चन आएगा तो आप सिंपली बना सकते हैं। आपको ध्यान रखना होगा कि आपका कॉम्प्लेक्स नंबर स्टैंडर्ड फॉर्म में दिया हुआ होना चाहिए, तभी आगे बढ़ेंगे। अगर नहीं दिया तो पहला हमारा काम बनता है कि उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में ला दे और फिर इस प्रोसेस के तहत आगे बढ़े। आपको बताएं कि कभी कभी यहाँ पे एक ऐसा एंगल आ जाता है, जैसे मान लेते हैं वन आ गया तो हम लिख दिए पाई बाई फोर, कभी कभी ऐसा एक रेशियो आ जाता है जिसको लगता है कि हमारे जानकारी में नहीं है, डायरेक्ट नहीं बता सकते। तो उस कंडीशन में आपको बताया है कि अगर मान लेते हैं कि टेन अल्फा आपका फोर बाई फाइव पे आ गया, तो उस कंडीशन में अल्फा निकालने के लिए आप क्या कीजिए, तो tan inverse four by five कर दीजिए, यही आपका एंगल हो जाएगा। अब मान लेते हैं कि यहाँ थीटा आपका माइनस अल्फा है तो इसी का हम निगेटिव कर देंगे, यही हमारा एंगल का काम करेगा, और कॉस और उस एंगल को जो भी है यहाँ पे डाल देंगे, फिर साइन यहाँ डाल देंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो जनरली ऐसा आता है कि हम लोग को एक एंगल मिल जाता है, लेकिन नहीं भी आए तो कोई दिक्कत नहीं है।
अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा देखते हैं कि अब क्वाड्रेंट से बाहर, चूँकि first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant के बेसिस पर हम लोग क्वेश्चन देख लिए। अब देखते हैं कि अगर हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर जो है किसी क्वाड्रेंट में नहीं जा करके किसी एक्सिस पे जाता है तो क्या होता है। तो देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन ध्यान से, तो यहाँ लिखेंगे सबसे पहले गिवन हमारा जेड जो दिया हुआ माइनस थ्री है, जो कि क्या है, रियल है, कंप्लीट रियल है, यानी जेड इक्वल टू लिख सकते हैं minus three plus zero into iota. तो लिखेंगे सिंस हमारा इमेजिनरी पार्ट जो है इस कॉम्प्लेक्स नंबर का क्या है, जीरो है, इसलिए जेड कैसा नंबर है तो प्योरली रियल है। ठीक है, यहाँ तक। अब लिखेंगे यहाँ से सबसे पहले हम इसका Modulus बताएंगे यानी आर, तो स्क्वायर रूट ऑफ हमारा x square plus y square हो जाता है। तो एक्स का मतलब रियल पार्ट जो कि माइनस थ्री है उसका स्क्वायर, और वाई का मतलब इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर यानी जीरो का स्क्वायर। तो माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, रूट से बाहर कीजिएगा तो क्या आ जाएगा थ्री, प्लस में ही लेते हैं हम लोग। अब यहाँ से लिखेंगे कि सिंस हमारा ये तो कंप्लीट जो है आपका रियल है यानी प्योरली रियल है, तो लिखेंगे z is purely real and real part of z जो हमारा दिख रहा है, रियल पार्ट ऑफ जेड ये हमारा क्या है तो निगेटिव है। ध्यान से देखिएगा, जब हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर प्योरली रियल है तो ये तो कन्फर्म है कि एक्स एक्सिस पे जाएगा। अब इसमें हमको सोचना पड़ेगा कि एक्स एक्सिस पे तो जा रहा है, ठीक है, एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा कि रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट दोनों एक साथ जीरो नहीं होगा, दोनों एक साथ जीरो होगा तो फिर आपका ओरिजिन पे चला जाएगा और इस कंडीशन में आर का वैल्यू भी जीरो हो जाएगा। आर का वैल्यू जब जीरो हो जाएगा तो ये फॉर्मूला देख रहे हैं ना, इसमें आर की जगह जीरो डालिएगा, मल्टीप्लाई करके सीधे जीरो कर देगा, तो ऐसा संभव नहीं है, वैसा क्वेश्चन आपको नहीं देगा। तो एक या तो रियल पार्ट जीरो देगा या फिर इमेजिनरी जीरो देगा। तो इमेजिनरी जीरो दे रहा है तो कॉम्प्लेक्स नंबर प्योरली रियल, तो एक्स एक्सिस पे जाएगा। तो एक्स एक्सिस पे दो ऑप्शन मिल रहा है, अगर आपका रियल पार्ट पॉजिटिव है तो इधर आएगा और निगेटिव है तो इधर आएगा। तो पॉजिटिव है तो थीटा का वैल्यू यानी कि आर्गूमेंट जीरो हो जाता है और निगेटिव है तो थीटा का वैल्यू यानी कि आर्गूमेंट पाई हो जाता है। तो फिलहाल निगेटिव है तो निगेटिव है, इसका मतलब हमारा थीटा किसके इक्वल आ जाएगा तो पाई के इक्वल आ जाएगा। अब आपको पता है कॉम्प्लेक्स नंबर जेड के लिए कि r into cos theta plus iota sine theta, इस पर आगे बढ़ जाएंगे तो जेड इक्वल टू हो जाएगा, आर का वैल्यू क्या है तो थ्री कॉस थीटा की जगह क्या आ जाएगा तो pi plus iota sine theta की जगह क्या आ जाएगा पाई, यही हमारा पोलर फॉर्म में हो जाएगा। लिख देंगे which is in the polar form. ठीक है, वैसे ही आपका अगला क्वेश्चन जो है दिया हुआ सिक्स नंबर, तो इसमें देखिएगा कि जेड आपका दिया हुआ सीधे आयोटा, तो आप इसको चाहें स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना तो जेड को लिख सकते हैं zero plus one into iota. तो लिखेंगे यहाँ से कि इसका रियल पार्ट हमारा क्या है जीरो है, इसलिए जेड जो है हमारा प्योरली इमेजिनरी हो जाएगा। तो प्योरली इमेजिनरी हो जाएगा तो यहाँ से हमको आर निकालना तो कोई झंझट नहीं है, square root of x square plus y square, तो एक्स का वैल्यू जीरो है और वाई का वैल्यू वन है, तो ये हमारा वन आ जाएगा। अब आपको थीटा निकालना है तो थीटा निकालने के लिए आपको सीधे देख लेना है कि कॉम्प्लेक्स नंबर का रियल पार्ट जीरो यानी प्योरली इमेजिनरी, तो प्योरली इमेजिनरी का मतलब वाई एक्सिस पे लाई करेगा। तो अब आपको देखना पड़ेगा कि जो आपका इमेजिनरी पार्ट है तो यहाँ पे इमेजिनरी पार्ट कितना है तो आपका वन है। तो देखेंगे कि पॉजिटिव है कि निगेटिव है, तो फिलहाल ही पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव है इसका मतलब ऊपर जाएगा, और निगेटिव रहता तो कहाँ आता, नीचे आता। तो पॉजिटिव है तो थीटा का वैल्यू पाई बाई टू हो जाएगा, और निगेटिव रहेगा तो थीटा का value minus pi by two हो जाता हो जाएगा। तो इस सिचुएशन में थीटा का वैल्यू पाई बाई टू हो जाएगा। इसके बाद आपको लिखना है इसको पोलर फॉर्म में, तो जेड के लिए formula r into cos theta plus iota sine theta. तो आर का वैल्यू क्या है, वन, कॉस थीटा तो कॉस पॉजिटिव है तो पाई बाई टू यानी cos pi by two plus iota sine pi by two, हो गया बात खत्म। यानी कॉम्प्लेक्स नंबर जो है अगर आपका सीधे एक्स एक्सिस पे जा रहा है तो आप इसी से डिसाइड कर लीजिए कि थीटा जीरो होगा कि पाई होगा, ठीक है। और वाई एक्सिस पे जा रहा है तो इसमें डिसाइड कर लीजिए क्या होगा, और आप सीधे Modulus निकालिए और आपका जो फॉर्मूला है इसके लिए z equal to r into cos theta plus iota sine theta उस पर पुट कर दीजिए, पोलर फॉर्म में आ जाएगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद Modulus कैसे फाइंड आउट करते हैं, आर्गूमेंट यानी कि एम्पलीट्यूड कैसे फाइंड आउट करते हैं किसी कॉम्प्लेक्स नंबर का, और साथ ही साथ किसी कॉम्प्लेक्स नंबर को पोलर फॉर्म में कैसे लिखते हैं, ये कंप्लीट आपको समझ में आ गया होगा। इस पर आप कुछ और प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो आपका कंसेप्ट और क्लियर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए यूजफुल होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you.